Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं जो लेके आई हूँ वो बहुत खूबसूरत है, सूट है, kurti. तो मैंने तीन कलर में लिया है, आप देख सकते हो ग्रे है, लाइट ग्रीन एंड ये येलो। तो तीनों का ये न्यू के लिए भी ये वीडियो है ताकि वो कलर कॉम्बिनेशन समझ पाए कि कौन से कलर पे आप कौन कैसे यूज़ कलर कैसा कलर यूज़ करोगे, वो भी आपको समझने में थोड़ा सा इजी होगा। इसीलिए मैंने बन, बन पूरा कंप्लीट करके बना के फिर मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आपको कलर भी समझ में आए। देखिए सारे, तो फर्स्ट मैं ग्रे वाले से स्टार्ट करती हूँ। ब्लैक कलर जो होता है वो जो हम यूज़ करते हैं अगर आ, किसी भी डार्क शेड में जिसमें अगर मल्टी कलर नहीं दिख रहे हैं तो वहाँ ब्लैक यूज हो रहा है। जैसे कि आप जैसे हो गया डार्क कलर हो गया, जैसे ग्रे हो गया, इसमें आप मल्टी कलर यूज़ करोगे तो उतना वाइब्रेंट नहीं दिखेगा कलर, कलरफुल। तो यहाँ मैं ओनली ब्लैक से वर्क करी। ब्लैक से वर्क करना थोड़ा सा टफ भी होता है, जैसे मैं समझती हूँ, और क्यों नहीं बता सकती, मैं खुद के लिए बता रही हूँ। टफ इसलिए होता है कि इसमें आप अगर दो तीन कलर यूज़ कर रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, आप कसनी भी एक दो जगह दे सकते हो तो चलेगा। लेकिन आप जो है ब्लैक, सिर्फ ब्लैक यूज़ कर रहे हो तो कचनी करने में थोड़ा सा ये हो जाता है कि आपको कचनी, भरनी, ये जो है कुटनी, जिग जैग, ये सब मिक्स करके आपको देना पड़ेगा अगर आप सिर्फ ब्लैक से यूज़ कर रहे हो तो, क्योंकि ये ओनली ब्लैक है। इसमें आप साड़े में अगर कचनी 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 करोगे तो ये अच्छे नहीं दिखेंगे। तो ब्लैक से वर्क करने से पहले आपको ये समझना होगा कि इसमें ब्लैक ही यूज़ करना है तो हमको कचनी कहाँ पे देना है, डबल कचनी कहाँ पे देना है, कुटनी कहाँ पे देना है। जैसे कि आप यहाँ गला में देख सकते हो, एक साइड मैंने सीधा सीधा कचनी किया है तो दूसरी साइड मैंने दोहरी कचनी किया है। तो आप इससे थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा लोगे इस वर्क को देख के। तो जो न्यू न्यू है वो ध्यान से देखें कि अगर सिर्फ ब्लैक से काम कर रहे हो आप तो आपको कचनी कैसे करना चाहिए। देखिए ये फर्स्ट सूट है ग्रे में जो मैं आपको अभी दिखा रही हूँ, और वर्क देखिए इसका, और पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए इसका ये बैक साइड है, फ्रंट साइड वैसा है, बैक में kurti में जो डिज़ाइन बनते हैं जो फ्रंट साइड में बनते हैं उसी से मैच करता हुआ बैक साइड में भी बनता है। तो फ्रंट साइड में आपने देखा उसी से मैच करता हुआ यहाँ बैक साइड में भी है। देखिए और कलर कितने खूबसूरत लग रहा है। देखिए वर्क जो होता है ना, आप क्लीन वर्क करोगे तो वो देखने में बहुत खूबसूरत लगेगा, आप इसे खिचड़ पिचड़ कर दोगे तो अच्छा नहीं लगेगा। तो वर्क हमेशा क्लीन रखिएगा। देखिए ये बाजू का डिज़ाइन है, ये भी फ्रंट साइड से मैच करता हुआ ही है। आप जो भी kurti बनाओ तो उससे फ्रंट साइड से मैच करता हुआ ही अगर आप बाजू पे देते हो, बैक साइड पे देते हो तो ज़्यादा बेटर दिखेगा। देखिए दोनों बाजू पे सेम डिज़ाइन है। और जो ये मोर का जो फिगर है ना, मोटिव्स है, वो अगर आप फ्रंट पे थोड़ा बड़ा बड़ा दे रहे हो और बाजू पे भी उसको फिट कर रहे हो तो थोड़ा सा साइज़ को थोड़ा छोटा करके आप दो, क्योंकि बाजू है, बाजू पे बड़ा बड़ा साइज़ दोगे तो अच्छा नहीं लगेगा। तो साइज़ को थोड़ा सा छोटा करके मैं यहाँ बाजू पे डाली हूँ। देखिए यहाँ सारे आगे और पीछे सारे मैच कर रहा है, आप देख रहे हो जैसे। देखिए ये फ्रंट का फिर से मैं आपको दिखा देती हूँ। ब्लैक कलर होता ही बहुत खूबसूरत है। <laughs> देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, मुझे तो ब्लैक बहुत पसंद है। पूरा कचनी और कुटनी दोनों का कॉम्बिनेशन ठीक से रखना चाहिए, तब भी आपका ब्लैक का जो वर्क है वो निखर के आएगा। और दिमाग में हमेशा रख के चलना है कि ब्लैक ही है तो ब्लैक कहाँ कहाँ पे कैसे यूज़ करना है। नेक्स्ट मैं येलो वाले आपको दिखा देती हूँ। ये मल्टी कलर में है, तो इसमें भी कौन से कलर खिल के आएंगे वो मैं आपको इसमें दिखा रही हूँ। अगर अगर मुझसे कोई गलती होगी तो प्लीज़ आप भी मुझे बोल सकते हो कमेंट में कि यहाँ ये होना चाहिए था, क्योंकि मैं भी इंसान हूँ, गलतियाँ हो सकती है। तो आप मुझे ये भी बताना कि इसमें कमी क्या है। देखिए ये मैंने रास का थीम रखा है kurti के ऊपर, ये फ्रंट साइड है, आप देख सकते हो यहाँ सारे शुभ और रास से रिलेटेड सारे यहाँ दिए हुए हैं। फिगर जो भी है, हाथी है, ये भी शुभ है, शुभ का प्रतीक है। और आप देख रहे हो जैसे ऊपर जो चिड़िया है ये भी शुभ माना जाता है। प्रेम जो होता है, प्रेम को ये क्या करते हैं, प्रेम से रिलेटेड है। चिड़िया है, हाथी है, यहाँ नीचे रास है, बीच में कलश वाली है। देखिए येलो के साथ जो कलर कॉम्बिनेशन है वो आप यहाँ देख सकते हो, येलो के साथ कौन-कौन से कलर जाएंगे। देख हाथी में मैंने दो कलर को मिक्स करके यूज़ किया है। बत्तीस नंबर ब्लू है और वाइट, ये दोनों को मिक्स करके मैंने ये हाथी वाले जो कलर आप देख रहे हो ये मैंने बनाया है। अगर आप सीख रहे हो तो इस बात का भी आप ध्यान दीजिएगा कि कलर मिक्स करके भी एक अलग कलर बना के आप डाल सकते हो।
देखिए फ्रंट फ्रंट से ही डिज़ाइन जो है मैच करता हुआ यहाँ भी बैक साइड पे डाला गया है। सारी kurti अभी ओपन ही है, सिले हुए नहीं है, आप देख ही रहे हो जैसे। आ, सिल, सिलाई करने के बाद जो है ना वर्क करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, इसीलिए साइड का जो पैक करना अभी बाकी है। देखिए बाजू पर भी सेम राउंड शेप डाला गया है, फ्रंट से रिलेटेड कनेक्ट करके ही डाला गया है राउंड शेप। दोनों बाजू पर सेम डिज़ाइन है, देख सकते हो आप। फ्रंट का जो डिज़ाइन है और बाजू का डिज़ाइन है दोनों मैच कर रहा है, आप देख सकते हो। लेकिन दोनों बाजू का आ, मैं दिखा रही हूँ, दोनों बाजू पे सेम ही डिज़ाइन है। और ये ज़्यादा हैवी हैवी वर्क नहीं है, सब लाइट जो है वर्क है, कोई हैवी भरा वड़ा नहीं है, मगर लाइट वर्क में अच्छा लग रहा है। आप हैवी नहीं पहनना चाहते हो तो इस टाइप का जो है आप वर्क कर सकते हो kurti के ऊपर। देखिए इसमें बूटी नहीं है, मैं तीनों दिखा रही हूँ, तीनों में बूटी का वर्क नहीं है, सारे में सब लाइट वर्क में ही है, छोटे छोटे मोटिव्स के साथ बनाए गए हैं। और थर्ड वाला मैं भी दिखा देती हूँ। ये इसका कलर मुझे बहुत पसंद है, आप देख रहे हैं जैसे एकदम शाइनी शाइनी है। ये भी सिल्क में ही है, सारे दोनों मैंने पहले दिखाया वो पेपर सिल्क में, ये थोड़ा अलग टाइप का सिल्क है, बट ये दिखने में बहुत खूबसूरत लग रहा है। देखिए शाइन कितना कर रहा है और कलर भी एकदम निखर के आ रहा है। इसका फ्रंट में मैं जैसे वो पिछले वाले में येलो में मैं सर्कल दिखाई थी, उससे पहले एकदम वो ब्लैक वाले डिज़ाइन अलग थे और इसमें जो है ये आ, कुछ अलग है। देखिए ये सेमी सर्कल में बनाया गया है, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। रास, राधा कृष्ण, राम सीता ये बहुत हो गया, तो मैं सोची कुछ इसमें कुछ अलग डालती हूँ। तो देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं, ये कृष्ण जी है गैया से लाड़ कर रहे हैं <laughs> तो अच्छे लग रहे हैं देखने में। फ्रंट का ये साइड, फ्रंट साइड का डिज़ाइन कुछ इस तरह से है। और मैं इसमें इसका कलर कॉम्बिनेशन भी आप देखिए, मैं बार-बार बोल रही हूँ जो न्यू है वो हमेशा इस बात का ख्याल रखिए कि ये कलर के साथ कौन-कौन से कलर कॉम्बिनेशन मैंने दिया है। और फ्लावर में पूछते रहते हैं भरनी कैसे होगा और कचनी कैसे होगा, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि कचनी और भरनी दोनों मिक्स करके डाला गया है हर जगह। ये नहीं कि कचनी कर रहे हो तो आप कचनी ही करते जाओ, भरनी कर रहे हो तो भरनी करते जाओ, ऐसा नहीं है। कचनी और भरनी का दोनों का जो है बैलेंस बना के रखना पड़ता है, तभी जो है आपका डिज़ाइन जो है अच्छा दिखेगा। आप गला में भी देख सकते हो, नीचे के बॉर्डर से ही डिज़ाइन मैच करता हुआ गला में भी डाला गया है, ताकि अच्छा लगे देखने में। देखिए साड़ी का साइड ओपन ही है अभी। बाजू पर का जो डिज़ाइन है वो भी इसी बॉर्डर से मैच करता हुआ ही डाला गया है। देखिए देखिए बाजू में दिखा देती हूँ, ये नीचे का जो बॉर्डर है उसी से मैच करता हुआ। जितने भी सूट बनते हैं वो सारे में मैच करता हुआ ही बाजू पे बैक साइड पे डाला जाता है, ताकि और वो खूबसूरत दिखे। देखिए दोनों बाजू का ये डिज़ाइन है। तीनों सूट मैंने दिखाया आपको, तीनों में तीन तरह के डिज़ाइन थे। देखिए इसी से मैच करता हुआ जो है इस पे बॉर्डर डाला गया है। इसका मैं बैक साइड भी आपको दिखा देती हूँ कि बैक साइड में कैसा डिज़ाइन आएगा वो। देखिए ये फ्रंट हो गया, अब बैक साइड देखते हैं। देखिए बैक साइड में कुछ इस तरह से डाला डाला गया है। फ्रंट साइड का डिज़ाइन था वो कुछ अलग था, उसमें कृष्ण जी थे, तो उस टाइप से अगर मैं अगर मैं बैक साइड पे डालती हूँ तो बहुत बड़ा फिगर हो जाएगा, इसलिए मैंने राउंड शेप में मोड़ डाल दिया है ताकि अच्छा लगे, छोटा भी हो और अच्छा भी लगे देखने में। देखिए इस, इस तरह का कुछ अलग सा मोड़ मैंने डाला है। ये बैक साइड हो। अगर आप इसको बना रहे हो, देखिए तीनों इस तरह से दिख रहा है। अगर आप इसको बना रहे हो तो ज़रूर बनाओ, मुझे बहुत खुशी होगी। और मुझे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और पूरे वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए आप लोग का थैंक यू सो मच. अगर आप कुछ और भी देखना चाहते हो कि मैं बनाऊं तो प्लीज़ मुझे कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि मैं आगे आ, क्या बनाऊं और आप क्या देखना चाहते हो बना हुआ, वो भी आप मुझे बता सकते हो कमेंट बॉक्स में। तो उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, बाय, थैंक यू.